हेलो दोस्तों, मैं हूं संतोष निगम, मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है Back Bencherss Of Stocks. चलिए दोस्तों, शुरुआत करेंगे आज के वीडियो को। कल जो भी लेवल्स हम लोगों ने डिस्कस किए थे Nifty और Bank nifty के, उसके analysis के साथ में शुरुआत करते हैं Bank nifty के साथ में। तो दोस्तों, कल हम लोगों ने कल के वीडियो में डिस्कस किया था एक इंपॉर्टेंट लेवल जो कि था 33,870 का, और हम लोगों ने डिस्कस किया था कि इस लेवल के ऊपर Bank nifty का जो फ्यूचर है वो बुलिश हो सकता है। और एग्जैक्टली देख लीजिए, हम लोगों को एक बहुत ही अच्छी से बुल साइड की रैली जो है वो देखने को मिली थी। आ, मैंने तीन कुल मिलाकर के जो कॉल्स है वो पोस्ट किए थे अपने प्रीमियम ग्रुप में, जिसमें काफ़ी शानदार प्रॉफिट जो है वो आज के दिन में हम लोगों को देखने को मिल रहा है। अगर सिमिलर बात करने जाए हम लोग Bank nifty के बारे में, सॉरी Nifty के फ्यूचर्स के बारे में, तो देख लीजिए 15,800 का आप लोगों के साथ में मैंने मैजिकल लेवल जो है वो डिस्कस किया हुआ था। एग्जैक्टली यहीं से हम लोग को लेवल टू मिला और यहीं से हम लोग को और एक बार रिजेक्शन मिला। तो सेल साइड की कोई एंट्री नहीं बनी। जो भी चार लेवल हम लोगों ने डिस्कस किए थे कल के वीडियो में, चारों के चारों लेवल हम लोग को यहाँ पे मिल गए हैं। उसके बाद में अगर आप लोग मेरे प्रीमियम सर्विसेज के बारे में बात करोगे कि उसमें किस टाइप की कॉल्स आज हम लोगों ने ट्रेड की थी, तो देख लीजिए Bank nifty में हम लोग को बहुत शानदार प्रॉफिट आज के दिन में देखने को मिला है। स्टॉक ऑप्शंस में काफ़ी शानदार प्रॉफिट है। अगर से आप लोग चार्ट रीडिंग में इंटरेस्ट रखते हैं या फिर कुछ प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये जो स्टॉक्स है यहाँ पे, ये आपके लिए बहुत बेहतरीन और बेस्ट स्टॉक्स है चार्ट रीडिंग के लिए। आप लोग इन्हें जा करके चार्ट पे जो भी आप लोग का analysis है, जो भी स्टडीज़ है, इसके लिए आप लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोग बात करेंगे कल के दिन के तीन जो भी BREAKOUT STOCKS मैंने आप लोग को दिए थे आज के Intraday trading के लिए, तो यहाँ पर देख करके आप लोग को अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कितना अच्छा प्रॉफिट आज के दिन में हम लोग को देखने को मिला। चालीस हज़ार के ऊपर का प्रॉफिट जो कल हम लोगों ने स्टॉक्स डिस्कस किए थे इसमें हम लोग को देखने को मिला है। लेवल डिस्कस किया था 2566 का, सीधा रैली हम लोग को सीमेंट्स में देखने को मिला था। जो दूसरा स्टॉक आज के दिन के लिए हम लोगों ने डिस्कस किया था कोलपैल का था, देख लीजिए इसमें भी सेम सीधा रैली हम लोग को अपसाइड का देखने को मिला है। और जो थर्ड कॉल हम लोगों ने देखा डिस्कस किया था बजाज ऑटो का, उसमें भी, भी सेम है। यानी कि दोस्तों जो भी मैं अपने वीडियो की थंबनेल में एक्यूरेसी क्लेम कर रहा हूँ, जो कि 99% की एक्यूरेसी है, वो आज भी बरकरार है एपिसोड नंबर 246 तक। कोशिश रहे कि 365 डेज़ तक इसे बरकरार रख सकूँ। लेकिन जो लोग कहते हैं कि Option buying में या फिर इक्विटी ट्रेडिंग में, Intraday trading में पैसा नहीं बनता है, उन लोग को भी एक सही से जवाब जो है वो मिल जाए। तो चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दिया हुआ है, आप लोग मुझे telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ गाइस, अगर से आप लोगों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी एफर्ट्स के साथ में सारे वीडियोज़ मैं आप लोग तक लेकर के आता हूँ। अब प्राइम ग्रुप का ये मेरा सारा analysis होता है जो मैं आप लोग के साथ में यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट में शेयर करता हूँ। तो वीडियोज़ अच्छा लग रहा है, कुछ कमा रहा है इससे, कुछ आपका जो नॉलेज है इसमें कुछ गेन हो रहा है, तो वीडियो को लाइक कर कमेंट करना ना भूलिए।
बात करें कल के दिन की पहली BREAKOUT स्टॉक के बारे में, वो रहेगी रिलायंस की। रिलायंस में देख लीजिए यहाँ से हम लोगों को एक ट्रेंड लाइन जो है वो देखने को मिल रहा है और आज के दिन में हम लोगों को यहाँ पे एक BREAKOUT देखने को मिला है। 2418 के ऊपर रिलायंस बुलिश हो जाएगा। एंड ऑफ द डे इसमें बहुत अच्छा वॉल्यूम भी देखने को मिल रहा है। 2425, 37 और 53 अपसाइड के लेवल्स रहेंगे तो 2403 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। इन केस अगर ये अपसाइड में नहीं चला जाता और ये BREAKOUT अगर फेक BREAKOUT कंसिडर किया जाता है तो यहाँ से हम लोग को डाउन साइड में फॉल जो है रिलायंस में देखने को मिलेगा 2403 के नीचे। 2394, 383, 368 हमारे डाउन साइड के लेवल्स होने वाले हैं तो 2418 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। कल के दिन की जो दूसरी BREAKOUT स्टॉक होने वाली है वो मेरी फेवरेट स्टॉक है श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस की। फेवरेट इसीलिए क्योंकि जब कभी भी ये एक्टिवेट हो जाती है तो हम लोगों को बहुत ही अच्छा ट्रेंडिंग मार्केट जो है वो देखने को मिल जाता है। यहाँ पे देख लीजिए एंड ऑफ द डे हम लोग को बहुत अच्छा वॉल्यूम जो है वो देखने को मिल रहा है और डाउन साइड से सपोर्ट भी फेस कर रहा है। अगर यहाँ से बाउंस बैक हो जाता है कल तो 1287 के ऊपर ये बुलिश हो जाएगा। 92, 1303 और 316 अपसाइड के लेवल्स रहेंगे तो 1280 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा कैंडल क्लोजिंग बेसिस में। इन केस अगर यहीं से ये नीचे आ जाता है तो 1278 के नीचे वीक है, 74, 67, 58 डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे तो 1287 हमारा स्टॉप लॉस रहेगा। कल के दिन की जो तीसरी BREAKOUT स्टॉक हम लोगों की रहने वाली है वो रहेगी पीवीआर की। सो पीवीआर में देख लीजिए गाइस, मतलब आजकल अगर आप लोग देखोगे तो सारे स्टॉक्स जो है ना सिर्फ कंसोलिडेट कर रहे हैं, यहाँ से हम लोग को कोई भी मूव्स नहीं देखने को मिल रहा है क्योंकि मार्केट में जिस टाइप का वॉल्यूम एक्सपेक्टेड है या फिर जिस टाइप का वॉल्यूम होना चाहिए उस टाइप का वॉल्यूम हम लोगों को नहीं दिख रहा है और बहुत कम टाइम में ऐसा सिनेरियो जो है वो देखा गया है। पिछले टाइम मार्केट इतना पैनिक था लॉकडाउन की वजह से, फिर भी ऐसा कोई सिचुएशन हमारे पास नहीं आया था, लेकिन आज हम लोग के पास में इस टाइप का सिचुएशन जो है वो रशिया एंड यूक्रेन वॉर के कुछ भी रिजल्ट्स, फाइनल रिजल्ट्स निकल करके नहीं आए हैं। इस वजह से तब से लेकर के आज तक सेम सिचुएशन कंटिन्यू कर रहा है। बस यहाँ पे हम लोगों को वॉल्यूम वाले स्टॉक्स को सेलेक्ट करना पड़ता है ट्रेडिंग के लिए। किसी दिन अगर नहीं आ जाता है तो फिर दिक्कत हो जाती है दूसरे दिन ट्रेड करने के लिए। यहाँ पे देख लीजिए कंसोलिडेट किया है, एंड ऑफ द डे अच्छा वॉल्यूम जो है इसमें एंटर हुआ है। 1877 का मैजिकल लेवल है, इसके ऊपर ये बुलिश है। 8392 और 1906 अपसाइड के लेवल्स है, 1867 स्टॉप लॉस है। इनकेस अगर ये अपसाइड में नहीं चला जाता, यहाँ से नीचे आ जाता है तो 1867 के नीचे ये बेरिश रहेगा। 861, 854 और 842 डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे तो 1877 ये हमारा स्टॉप लॉस होने वाला है। इसके बाद में बात करेंगे हम लोग Nifty एंड Bank nifty के मैंने मैजिकल लेवल्स के बारे में। शुरुआत करते हैं Nifty के फ्यूचर्स के साथ में। तो फ्यूचर के लेवल इसलिए आप लोग के साथ में मैं शेयर करता हूँ डेली बेसिस पे। रीज़न इसका ये है कि जो भी आप लोग अगर से बड़ा कैपिटल है आप लोगों के पास में तो आप लोग साइडवेज मार्केट के चक्कर में ना फंसे, और अगर छोटा कैपिटल है तो breakout कर, करते टाइम पे, एंट्री करते टाइम पे आप लोग को यहाँ पे वॉल्यूम जो है उसको देखने की आदत लग जाए, इसलिए हम लोग सारे लेवल जो फ्यूचर पर डिस्कस करते हैं। अभी अगर मैं इसका Prediction के बारे में बात करूँ दोस्तों तो देख लीजिए हम लोगों को यहाँ पे एक डबल बॉटम का फॉर्मेशन जो है वो देखने को मिल रहा है, और कल अगर हम लोगों को यहाँ पे एक गैप अप ओपनिंग मिल जाती है या फिर अगर यहाँ से मार्केट इस ट्रेंड लाइन को जो मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ इसे breakout देने में कामयाब हो जाता है, तो ये जो बीच में हम लोगों को गैप दिख रहा है वो गैप फिल करने का ट्राई कल के दिन में NIFTY का फ्यूचर जो है वो ज़रूर करने वाला है। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि हम लोग इंट्राडे ट्रेडर्स हैं, तो इंट्राडे के बेसिस पे कुछ लेवल्स आप लोगों के लिए ड्रॉ करके रखे हुए हैं जो कि मेरे मैजिकल लेवल्स हैं, इन्हें आप लोगों को अपने चार्ट्स पर ड्रॉ कर देना है दोस्तों, क्योंकि अगर से आप लोग इन्हें लिख करके रखते हैं तो इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। चार्ट्स पे इसे लगाने का फ़ायदा ये हो जाएगा आप लोगों के लिए, जब कभी भी प्राइस एक्शन का सेटअप बनेगा तो उसे कैच करने में आप लोग को बहुत ज़्यादा आसानी जो हो सकती है। 16,016 के ऊपर NIFTY का फ्यूचर बुलिश रहेगा। 16,057, 108, 156 और 230 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इन केस अगर इसमें बाइंग नहीं आता है तो 15,970 के नीचे NIFTY का फ्यूचर बेयरिश रहेगा। 927, 883, 842 और 801 हमारे डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे। बात करेंगे bank nifty के मैजिकल लेवल्स के बारे में तो डेली टाइम फ्रेम पे अगर हम लोग देखेंगे तो bank nifty ने भी बहुत अच्छा क्लोजिंग जो है बुलिश वाला वो आज के दिन में हम लोगों को दे दिया है। सो इसमें भी कल बुल साइड का रैली की जो पॉसिबिलिटीज़ है, जो हम लोग फर्स्ट हाफ के बारे में बात करेंगे वो हम लोग को बनी दिख रही है। यहाँ पे 34,430 के ऊपर bank nifty का फ्यूचर बुलिश हो जाएगा। 528, 633, 748 और 902 हमारे अपसाइड के लेवल्स रहेंगे। इन केस अगर यही से रिजेक्शन लेकर के नीचे आता है, जिसके चांसेस बहुत कम है, 34,300 के नीचे ये वीक हो जाएगा। 213, 133, 34,014 और 33,895 हमारे डाउन साइड के लेवल्स रहेंगे। तो दोस्तों ये थे मेरे तीनों बेहतरीन BREAKOUT STOCKS जिनके बारे में हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस किए, जैसे कि उनकी एंट्री कहाँ पे हो सकती है, स्टॉप लॉस क्या हो सकता है और इनके टारगेट्स क्या हो सकते हैं। सारे लॉजिक्स को हम लोगों ने समझ लिया है। साथ ही हम लोगों ने डिस्कस किया है NIFTY और bank nifty का कल के दिन का मेरा Prediction मैजिकल लेवल्स के साथ में। अगर आप लोग चैनल पे नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने अपना telegram का लिंक दिया हुआ है, आप लोग मुझे live market updates के लिए telegram पे भी फॉलो कर सकते हैं। और अगर वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं किया तो ज़रूर कर दीजिए। Thank you so much.